गुड इवनिंग फ्रेंड्स दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो प्लॉट का डिज़ाइन मैं आपके लिए लेकर आया हूँ, वो डिज़ाइन चेंज है। वो कैसे है, चलिए फ्रेंड्स बताता हूँ। दोस्तों, जैसा कि आप स्क्रीन पे क्लाइंट का नाम पढ़ सकते हो, मिस्टर रविंद्र पाल, जो कि गाजियाबाद यूपी से हैं। दोस्तों, इनके प्लॉट की डिज़ाइन की वीडियो मैंने चार से पाँच दिन पहले अपलोड की थी। आप यहाँ पे स्क्रीन पर देख सकते हो, ये चौवन फीट बाई पैंतीस फीट के प्लॉट की डिज़ाइन की वीडियो मैंने चार से पाँच दिन पहले अपलोड की थी, जिसमें फ्रेंड्स मैंने फ्रंट साइड में चार Shop और राइट साइड में Car Parking डिज़ाइन करके दी थी। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपने नहीं देखी है तो वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और ऊपर आई बटन पे क्लिक करके भी आप इस वीडियो को देख सकते हो। बट लेकिन फ्रेंड्स अभी प्रॉब्लम क्या है कि क्लाइंट ने यहाँ पे दो तीन रिक्वायरमेंट चेंज कर दी है। वो कौन सी रिक्वायरमेंट है चलिए बताता हूँ। दोस्तों देखिए, क्लाइंट ने सबसे पहले अपने प्लॉट की लंबाई को दो फीट कम कर दिया, यानी कि चौवन फीट था तो इसको उन्होंने बावन फीट कर दिया है। उसके बाद फ्रेंड्स इन्होंने यहाँ पे एक दो रिक्वायरमेंट और ऐड किया, जैसे कि मैंने फ्रेंड्स इस वाले डिज़ाइन में क्या किया है, फ्रंट में मैंने चार Shop बनाई है और राइट साइड में Car Parking दिया है। बट लेकिन फ्रेंड्स अभी क्लाइंट की रिक्वायरमेंट ये है कि इन्हें दो Shop यहाँ पे लेफ्ट में चाहिए, दो Shop राइट में चाहिए और मिड में हमें Car Parking डिज़ाइन करके देनी है। उसके बाद अगर रिक्वायरमेंट्स की बात करूं तो फ्रेंड्स एक यहाँ पे स्टडी रूम हमने ऐड कर दिया है और यहाँ पे एक डब्ल्यूसी हमने रिमूव कर दिया है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग मेरी पिछली वीडियो को जाके देखो, तब फ्रेंड्स आप इस वीडियो को ज़्यादा अच्छे से समझोगे। और अभी फ्रेंड्स मैं आपको दिखाता हूँ कि मैंने इस प्लॉट को इन सभी नई रिक्वायरमेंट्स के अकॉर्डिंग किस तरह से डिजाइन किया हुआ है। तो दोस्तों आप स्क्रीन पे देख सकते हो मैंने यहाँ पे दोनों डिजाइन बनाए हुए हैं। अगर मैं यहाँ पे सबसे पहले वाले डिज़ाइन के बारे में बात करूं तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो चार Shop है ये फ्रंट साइड में और राइट साइड में है ये हमारी Car Parking, ये गेस्ट रूम, ये स्टेयर, ये किचन, ये बेडरूम, ये बेडरूम, ये आपकी लैट्रिन, ये बाथरूम, ये ओपन एरिया और ये है हॉल। ठीक है, ये तो था फ्रेंड्स पुराना डिज़ाइन जो कि चौवन फीट बाई पैंतीस फीट में था क्लाइंट की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। बट लेकिन फ्रेंड्स अभी यहाँ पे क्लाइंट ने रिक्वायरमेंट चेंज करती है तो मैंने यहाँ पे उनका डिज़ाइन भी उनकी रिक्वायरमेंट्स के अकॉर्डिंग चेंज कर दिया है। अभी सबसे पहले डायमेंशन आप यहाँ पे देख सकते हो बावन फीट बाई पैंतीस फीट में मैंने प्लॉट डिज़ाइन किया हुआ है। अब वो किस तरह से डिजाइन किया हुआ है चलिए फ्रेंड्स देखिए। सबसे पहले फ्रेंड्स फ्रंट में Shop चाहिए थी क्लाइंट को, जैसे कि दो लेफ्ट में और दो राइट में। साइज आप देख सकते हो नौ फीट छः इंच बाई ग्यारह फीट की हमारी Shop का साइज है, चारों Shop का साइज है, जिसमें मैंने फ्रेंड्स छः छः फीट के चौड़े शटर का साइज दिया हुआ है। ठीक है फ्रेंड्स, ये तो बात हुई Shop की। अभी फ्रेंड्स पार्किंग देख सकते हो, बहुत अच्छी पार्किंग है। फ्रंट बीच में मैंने पार्किंग दी हुई है जिसमें दस फुट छोटा गेट दिया हुआ है। इस गेट से फ्रेंड्स आप घर में एंट्री करते हो तो यहाँ पे आपको पार्किंग मिलेगी। पार्किंग का साइज है दस फीट तीन इंच बाई सत्रह फीट का। ये फ्रेंड्स ये वाला एरिया दस फीट तीन इंच है यहाँ से यहाँ तक और सत्रह फीट यहाँ से लेकर यहाँ तक है। ठीक है, उसके बाद फ्रेंड्स आप पार्किंग से आगे बढ़ते हो तो आपको यहाँ पे चार फीट चौड़ा डोर मिलता है, जिसमें लेफ्ट और राइट में ढाई ढाई फीट चौड़ी अटैच विंडो मैंने यहाँ पे दी हुई है। इस चार फीट चौड़े डोर से फ्रेंड्स आप घर में एंट्री करते हो तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम राइट साइड में जाएंगे। राइट साइड में आपको मिलता है यहाँ पे गेस्ट रूम। गेस्ट रूम का साइज है तेरह फीट बाई दस फीट का, बहुत अच्छा साइज है गेस्ट रूम के लिए। और फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने आउटर साइड में विंडो दी हुई है प्रॉपर वेंटिलेशन के लिए। और पीछे आप यहाँ पे देख सकते हो एक मैंने ओटीएस बनाया हुआ है। ओटीएस का साइज है छह फीट बाई तीन फीट साढ़े सात इंच का, बहुत अच्छा साइज है ओटीएस के लिए।
इस ओटीएस से फ्रेंड्स इस स्टोर रूम को, इस गेस्ट रूम को और इस बेडरूम को वेंटिलेशन मिलेगा। और फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हो एक स्टोर रूम भी बनाया हुआ है मैंने गेस्ट रूम से अटैच, छः बाई छः का स्टोर रूम है जिसमें मैंने दो फीट की चौड़ी स्लैब लगाई हुई है। उसके बाद फ्रेंड्स आप इस स्टोर रूम से बाहर आते हो तो इस गेस्ट रूम से बाहर होते हुए आप इस बेडरूम की तरफ जाते हो। इस बेडरूम का साइज है तेरह फीट डेढ़ इंच बाई ग्यारह फुट साढ़े चार इंच का, बहुत बड़ा साइज है बेडरूम के लिए, जिसमें दो फीट चौड़ी अटैच अलमीरा मैंने यहाँ पे दी हुई है। वेंटिलेशन आप देख सकते हो, यहाँ पे मैंने विंडो दी हुई है, इस ओटीएस से इस रूम को वेंटिलेशन मिलेगा। उसके बाद फ्रेंड्स आप इस बेडरूम से बाहर आते हो तो इस स्टडी रूम में जाते हो। स्टडी रूम का साइज है दस फीट डेढ़ इंच बाई सात फीट का, जिसमें फ्रेंड्स मैंने तीन फुट तीन इंच चौड़ा डोर दिया हुआ और ये विंडो दी हुई है। इस स्टडी रूम से फ्रेंड्स आप बाहर आते हो तो लॉबी में आ जाते हो। लॉबी का साइज आप देख सकते हो सत्रह फीट साढ़े सात इंच बाई आठ फीट साढ़े चार इंच का बहुत अच्छा साइज है लॉबी के लिए। उसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पे लॉबी में किचन देखते हो। किचन का साइज है नौ फीट नौ इंच बाई सात फीट, जिसमें दो फीट चौड़ी एल शेप की स्लैब लगाई हुई है। ये रेफ्रिजरेटर, ये सिंक है, ये आपकी गैस है और यहाँ पे विंडो है प्रॉपर रोशनी के लिए। उसके बाद फ्रेंड्स आप इस किचन से बाहर आते हो तो इस बेडरूम में जाते हो। इस बेडरूम का साइज है बारह फीट साढ़े चार इंच बाई ग्यारह फीट साढ़े चार इंच, जिसमें फ्रेंड्स मैंने दो फीट चौड़ी एक अटैच अलमीरा लगाई हुई है। और फ्रेंड्स यहाँ पे आप विंडो देख सकते हो, इस ओटीएस से इस बेडरूम का प्रॉपर वेंटिलेशन मिलेगा। इस बेडरूम से फ्रेंड्स आप बाहर आते हो तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे स्टेयर की तरफ बढ़ते हो। स्टेयर केस की अप डायरेक्शन आप देख सकते हो क्लॉकवाइज मैंने दी हुई है। बहुत ही अच्छी स्टेयर मैंने यहाँ पे डिजाइन की हुई है। अगर यहाँ पे स्टेयर केस की चौड़ाई के बारे में बात करूँ तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो तीन फीट सिक्स इंचज़ की हम चौड़ाई यूज़ करेंगे और यहाँ पे फ्रेंड्स चार फीट की हम चौड़ाई यूज़ करेंगे स्टेयर केस की। और अगर राइजर और ट्रेड के बारे में बात करूँ तो फ्रेंड्स सात इंच का हम राइजर यूज़ करेंगे, यानी कि स्टेयर की खड़ाई, और दस इंच का हम ट्रेड यूज़ करेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स अगर लैट्रिन और बाथरूम के बारे में बात करें तो बाथरूम आप देख सकते हो चार फीट छः इंच बाई छः फीट का बहुत बड़ा बाथरूम है और लैट्रिन आप देख सकते हो स्टेयरकेस के नीचे हम बनाएंगे तीन फीट छः इंच बाई तीन फीट की है। उसके बाद फ्रेंड्स अगर ओटीएस के साइज़ के बारे में बात करें तो चार फीट छः इंच बाई तीन फीट साढ़े सात इंच का ये ओटीएस है। इस ओटीएस से इस बेडरूम को और इस बाथरूम को वेंटिलेशन मिलेगा और इस ओटीएस को हम एज अ वॉशिंग एरिया भी यूज़ करेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स अभी यहाँ पे बात करेंगे इस Houseplan के छज्जे के बारे में। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हो कि मैंने यहाँ पे छज्जा बनाया हुआ है और फ्रंट में पार्किंग साइड में मेन गेट के सामने हम यहाँ पे यू शेप का छज्जा बनाएंगे, यानी कि आठ फीट एक्सटेंड करेंगे इस छज्जे को एज पर विलेज एरिया, क्योंकि फ्रेंड्स ये जो प्लॉट है वो विलेज एरिया का है तो क्लाइंट की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पे उसी तरह का छज्जा बनाया हुआ है। और फ्रेंड्स ये किस तरह से बनेगा आप मेरी पिछली वीडियोस में जाके देख सकते हो, क्योंकि फ्रेंड्स इस वाली वीडियो में मैंने आपको विद अ प्रैक्टिकल पिक्चर के साथ में आपको बताया था कि इस तरह का छज्जा आपका किस तरह से बनेगा। ठीक है फ्रेंड्स अभी यहाँ पे बात करेंगे इस प्लॉट के टोटल डोर विंडो के साइजेस के बारे में। तो फ्रेंड्स आप यहाँ पे देख सकते हो इस Houseplan में जहाँ पे आपको डी वन मिलेगा वहाँ पे डोर का साइज होगा साढ़े तीन फीट बाई साढ़े आठ फीट, डी टू के लिए तीन फीट तीन इंच बाई साढ़े आठ फीट, डी थ्री के लिए तीन फीट बाई साढ़े आठ फीट, डी फोर के लिए दो फीट सिक्स इंचेस बाई सात फीट। उसके बाद फ्रेंड्स डब्ल्यू का साइज होगा पाँच फीट बाई साढ़े पाँच फीट, डब्ल्यू वन के लिए चार फीट बाई साढ़े पाँच फीट, डब्ल्यू टू के लिए तीन फीट छः इंच बाई साढ़े पाँच फीट। ये फ्रेंड्स तीनों विंडो Ground Floor से तीन फीट की हाइट पे लगेंगी। और डब्ल्यू थ्री जो कि किचन की विंडो है इसका साइज है तीन फीट बाई पाँच फीट, जो Ground Floor से साढ़े तीन फीट की हाइट पे लगेगी। उसके बाद फ्रेंड्स वेंटिलेटर का साइज होगा ढाई फुट बाई डेढ़ फुट, जो Ground Floor से छः फीट की हाइट पे लगेगा। ठीक है, उसके बाद फ्रेंड्स अभी नेक्स्ट बात करेंगे इस Houseplan के टोटल कॉलम के बारे में। तो फ्रेंड्स ये जितने भी ब्लैक डॉट हैं ये सभी 9 इंचेस बाई 9 इंचेस के कॉलम हैं। उसके बाद फ्रेंड्स अभी यहाँ पे लास्ट बात करेंगे इस Houseplan के टोटल कंस्ट्रक्शन कॉस्ट के बारे में। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो अप्रॉक्सीमेट 21 लाख से 22 लाख में टोटल घर बन के तैयार हो जाएगा। तो दोस्तों I hope कि अभी आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे कि किस तरह से इस बावन फीट बाई पैंतीस फीट के प्लॉट को क्लाइंट की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग यहाँ पे मैंने डिज़ाइन किया हुआ है। और आप ये भी समझ गए होंगे कि आप किसी भी डिज़ाइन को क्लाइंट की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग किस तरह से चेंज कर सकते हो। और दोस्तों ये दोनों प्लान में से आपको प्लान ज़्यादा अच्छा कौन लगा प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.